हेलो दोस्तों, welcome to our channel medicalkagyan। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है राइनोपैथीज। दोस्तों जो राइनोपैथीज है वो बीएससी नर्सिंग थर्ड ईयर में एमएसएन सेकंड का एक टॉपिक है। तो चलिए देखते हैं राइनोपैथीज क्या होती है। Rhinopathies are disorders of the nose that interrupt its normal functions of olfaction and warming, filtration and humidifying inspired air. देखो क्या होता है, जो राइनोपैथीज होते हैं वो कुछ ऐसे डिसऑर्डर्स होते हैं, ठीक है, किसके डिसऑर्डर्स? नोज़ के, ठीक है। तो नोज़ के ऐसे डिसऑर्डर्स होते हैं जो कि इंटरप्ट करते हैं, ठीक है, जो कि क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं किसको, normal functions of olfaction and warming filtration, ठीक है। देखो जो भी वार्मिंग करना है ना एयर को, देखो हम क्या करते हैं, सर्दियों में भी हम ऐसे ही रहते हैं और गर्मियों में भी हम ऐसे ही रहते हैं, तो जो भी एयर जाती है हमारे नाक के अंदर, नोज़ के अंदर, उसको वार्म कर देता है सर्दियों के टाइम पे, ठीक है। जो नोज़ होती है, है ना, उसको वार्म कर देता है, उसको फिल्टर करना, ठीक है, और उसको ह्यूमिडिफाइंग करना, ठीक है। तो जो भी हम एयर अंदर ले रहे हैं उसको क्या करना, उसको आ, मतलब सूंघने की जो शक्ति होती है, ठीक है, स्मेल करने की जो शक्ति होती है उसको हम ऑल्फेक्शन कहते हैं, ठीक है। वार्मिंग है ना, जो एयर होती है वो उसको वार्म करना, फिल्टर करना एयर को, ठीक है, और ह्यूमिडिफाइंग करना, तो इन चीज़ों को क्या करे, अफेक्ट करे, ठीक है, ऐसे डिसऑर्डर्स को हम क्या कहते हैं, राइनोपैथीज कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें these include allergic rhinitis, non allergic rhinitis, vasomotor rhinitis and other conditions. देखो क्या होता है, जो भी हमारी क्या होती है एलर्जिक, जो हमारी क्या होती है राइनोपैथीज होती हैं, उसके अंदर क्या आती हैं, allergic rhinitis आती है, नॉन allergic rhinitis आती है, vasomotor rhinitis आती है और अदर कंडीशंस आती हैं, ठीक है। देखो जो vasomotor rhinitis है ना, इसको हम क्या कहते हैं, हनीमून rhinitis भी कहते हैं, क्योंकि क्या होता है ड्यूरिंग सेक्सुअल इंटरकोर्स, यानी जब भी क्या करता है कोई भी कपल क्या करता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं, तो जो भी पर्सन होता है, जो भी मेल होता है, ठीक है, उसके क्या होता है, नोज से सिक्रेशन होने लगता है, किसी भी म्यूकस वगैरह का सिक्रेशन होने लगता है, ठीक है, लगातार सिक्रेशन होने लगता है, या फिर जो भी उसकी नोज़ होती है वो क्या हो जाती है, ब्लॉक हो जाती है, ठीक है। तो इसको हम क्या कहते हैं, वैस, vasomotor rhinitis कहते हैं और इसको हनीमून rhinitis भी कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी इटियोलॉजी, यानी इसके कारण के बारे में, यानी ऐसे कौन-कौन से कारण होते हैं जिसकी वजह से जो है हमारा जो भी rhinitis है, ठीक है, वो हो सकता है, ठीक है, या फिर जो भी हमारी क्या होती हैं राइनोपैथीज होती हैं वो हो सकती है, ठीक है। तो फर्स्ट है इसमें allergic rhinitis. तो जो allergic rhinitis होता है उसकी वजह से भी क्या हो सकता है, हमारा राइनोपैथीज वगैरह हो सकती है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें नॉन allergic rhinitis. तो नॉन allergic rhinitis की वजह से होता है, ठीक है। जो allergic rhinitis है वो एलर्जी की वजह से क्या होता है, rhinitis हो जाता है, ठीक है। हमारी जो नोज़ है उसमें इरिटेशन वगैरह हो जाती है, ठीक है, स्वेलिंग वगैरह आ जाती है अंदर की तरफ को, ठीक है। तो क्या होता है, एलर्जी की वजह से होती है, ठीक है। नेक्स्ट है नॉन एलर्जिक। तो नॉन एलर्जिक क्या होती है, ये एलर्जी की वजह से नहीं होती है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें बैक्टीरियल एंड वायरल इन्फेक्शन, ठीक है। तो बैक्टीरियल और वायरल इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है राइनोपैथीज। नेक्स्ट इसमें drug induced by excessive use of nasal topical decongestant. देखो क्या होता है, जो भी ड्रग इंड्यूस यानी ड्रग की वजह से, किसी भी ड्रग की वजह से हो रही है, तो by excessive use of nasal topical decongestant, है ना, हम क्या कर रहे हैं, अगर हम ज़्यादा मात्रा में क्या कर रहे हैं, हम नेजल डीकंजेस्टेंट का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, ज़्यादा मात्रा में मतलब कि मान लो क्या है, किसी को बार बार क्या होता है, उसकी नोज़ जो है बंद हो जाती है, तो वो क्या करता है, इन्हेलर लेता है, ठीक है, जो भी नोज़ से हम इन्हेलर लेते हैं, ठीक है, दुकान पे मिल जाता है वो, ठीक है, किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाता है। तो अगर हम वो इन्हेलर बार बार लेते हैं या फिर कोई भी ऐसे टॉपिकल ड्रग्स जो होती हैं उनको हम लेते हैं, ठीक है, तब क्या हो सकता है, तब भी राइनोपैथीज वगैरह हो सकती हैं, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें vasomotor rhinitis, ठीक है, तो unexplained autonomic nasal dysfunction as a result of over activity of parasympathetic nerve supply to the mucous membrane of the nose and paranasal sinus. देखो क्या होता है, जो vasomotor rhinitis है उसके अंदर क्या होता है, तो अनएक्सप्लेन्ड ऑटोनॉमिक नेजल डिसफंक्शन हो जाता है, ठीक है। अनएक्सप्लेन्ड का मतलब है इसमें क्या कर सकते हैं हम, इसमें पूरी तरह से पता नहीं होता किस वजह से हो रहा है, ठीक है। तो देखो इसमें क्या होता है, मतलब किसी भी वजह से हो सकता है, ठीक है, किसी कभी भी हो सकता है, तो ऑटोनॉमिक नेजल डिसफंक्शन हो जाता है इसमें, ठीक है, as a result of over activity of parasympathetic nerve supply to the mucous membranes of the nose and paranasal sinus. तो जब क्या होता है, हमारा जो आ, क्या कहते हैं, जो भी हमारा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, ठीक है, या फिर नर्व सप्लाई जो होती है वो क्या करती है, बिना बात के ही ओवर एक्टिव हो जाए, ठीक है, ओवर एक्टिविटी उसके अंदर हो जाती है, जिसकी वजह से वो क्या करती है, हमारी म्यूकस और म्यूकस मेम्ब्रेन को और हमारी नोज़ को, ठीक है, जो भी नोज़ होती है या पैरानेजल साइनस होते हैं उनको अफेक्ट करती है, ठीक है, उनको अफेक्ट करती है किसी भी आ, मतलब बिना बात के, ठीक है, कोई भी इसमें क्या रहेगा, कोई भी परेशानी वगैरह नहीं रहेगी, ठीक है। तो तब हम इसको क्या कहते हैं, vasomotor rhinitis कहते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन के बारे में, यानी ऐसे कौन कौन से लक्षण होते हैं जो राइनोपैथीज में दिखाई देते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट है इसमें क्या, हाइपर सिक्रेशन। तो हाइपर सिक्रेशन क्या होता है, तो देखो इसमें है वेट रनी ड्रिपिंग नोज और पैरानेजल ड्रिप, ठीक है। देखो क्या क्या होता है, जो भी हाइपर सिक्रेशन है उसका मतलब होता है जो भी हमारी नोज होती है उससे बहुत ज़्यादा मात्रा में क्या होना, सिक्रेशंस का होना, ठीक है। तो इस इससे क्या हो जाता है, वेट और रनी नोज हो जाती है, ठीक है। वेट और रनी नोज का मतलब जो भी हमारी नोज होती है उससे बहुत ज़्यादा मात्रा में म्यूकस आने लगता है, ठीक है, म्यूकस आने लगता है। उसके बाद इसमें पेरानेजल ड्रिप हो जाती है, ठीक है। उसके बाद इसमें नेक्स्ट है इसमें nasal obstruction symptoms, nasal congestion और प्रेशर और प्रेशर और स्टफीनेस, ठीक है। देखो क्या हो जाता है, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन सिम्टम्स हो जाते हैं, है ना, नेजल कंजेशन जिसको हम कहते हैं, ठीक है। तो देखो जो भी क्या है, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन का मतलब होता है कि जो भी हमारी नोज़ होती है वो बंद हो जाती है, ठीक है, उसमें कोई भी स्टॉपेज आ जाती है, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, नेज़ल कंजेशन कहते हैं, या फिर प्रेशर और स्टफीनेस, ठीक है। जो भी हमारी नोज़ होती है उस पर क्या होता है, प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ता है और स्टफीनेस यानी उसमें थोड़ा सा हार्डपन आ जाता है नोज़ के अंदर, ठीक है।
म्यूकस बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लॉकेज हो जाती है। नेक्स्ट इसमें हेडक, अगर किसी पर्सन को क्या होता है राइनोपैथीज होती हैं तब उसको हेडक देखने को भी मिल सकती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके मैनेजमेंट के बारे में। तो इसका मैनेजमेंट कैसे होगा, यानी इसका हम ट्रीट कैसे कर सकते हैं। तो फर्स्ट है इसमें ट्रीटमेंट ऑफ अंडरलाइंग कॉजेज, ठीक है। देखो हमें क्या करना है, जो भी अंडरलाइंग कॉजेज हैं, ठीक है, जो भी हमें कारण आ रहे हैं, कॉजेज आ रहे हैं, ठीक है, जिन कारण, जिस कारणों की वजह से क्या हो रहा है हमारा राइनोपैथीज हो रही हैं, उन कारणों को हमें ख़त्म करना है, उन कॉजेज को हमें ट्रीट करना है, ठीक है। तो फर्स्ट है इसमें एलर्जी। तो एलर्जी के लिए हमें क्या करना है, एंटी हिस्टामिन्स देनी है, यानी अगर किसी को क्या है एलर्जी, allergic rhinitis है तो उसके लिए हमें क्या करनी है, एंटी हिस्टामिन, एंटी हिस्टामिन्स उसको प्रोवाइड करानी है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें क्या है, इन्फेक्शन। इन्फेक्शन के लिए हमें ये करना है supportive care for viral infection, ठीक है। जो भी वायरल इन्फेक्शन होता है उसके लिए सपोर्टिव केयर देनी है, ठीक है, यानी एंटीवायरल ड्रग्स देनी है। नेक्स्ट है इसमें एंटीबायोटिक, एंटीबायोटिक्स फॉर बैक्टीरियल, ठीक है, हमें करनी है बैक्टीरियल इन्फेक्शन के लिए क्या करना है, एंटीबायोटिक्स उसको, एंटीबायोटिक्स उसको प्रोवाइड करानी है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें topical decongestant for short term use, systemic decongestant. देखो क्या होता है, हमें क्या करना है, टॉपिकल डिकंजेस्टेंट और सिस्टमिक डिकंजेस्टेंट उसको प्रोवाइड कराने हैं, ठीक है। जिस पर्सन को क्या हुआ है, राइनोपैथीज हुई है, उसको हमें करना है टॉपिकल डिकंजेस्टेंट और सिस्टमिक डिकंजेस्टेंट क्या करना है, प्रोवाइड कराना है, एडमिनिस्टर कराने हैं। तो ये था हमारा आज का टॉपिक राइनोपैथीज, ठीक है। अगर आपको ये टॉपिक पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपको कोई टॉपिक पढ़ना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसी ही और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल medical ka Gyan को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियोस के अपडेट के लिए हमारे Instagram पेज medical ka Gyan को जरूर फॉलो करें। इस वीडियो के नोट्स के लिए आप हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Thank you.